पुराने जमिन विवाद को लेकर मंगलवार को दो पक्षों में खुनी संगर्श हो गया, जिसमें दोनों पक्षों के पांच लोग घायल हुए, पुलिस मामले में कारवाई कर रही है, घायोलबा उपचार जारी है पुराने पारिवारिक विवाद एवम रास्ते की बात को लेकर मंगलवार को शहर में दो पक्षों के बीच खुनी संगर्श हो गया, दोनों पक्षों में धारदार हत्यार चले, घटा में दोनों पक्षों के पांच लोग घायल हो गये, जिनने गंबिर अवस्था में एक इस सालय में किया जा रहा है, वहीं उक्तमामले में केंट आने पर दोनों पक्षों के खिलाब प्रकरन पंजीबत किया गया है, जानकारी के मुताबिक मुल्चंद मार्ग वार्ड नंबर पंदरा में रास्ती की बात और पूराने विवाद के चलते, महेश पिता छोटे मगरे लाल सोनकर उम्र 55 साल और जगदिश पिता मगरे लाल सोनकर की बीच मार्ग पर आने जाने की बात को लेकर विवाद हो गया था, यह विवाद इतना बढ़ गया कि देखते ही देखते दोनों पक्षों की बीच धारदार हत्यार निकल गए और एक दूसरे पर हमला कर उक्त विवाद को देख मोके पर बड़ी संख्या में भीड एकत्रित हो गई, वहीं सूसना पर पुलिस में मोके पर पहुची और आपसी समझाईश देने के बाद दोनों पक्षों को ठाने ले गई कि यह बोलगा है कि छूटी रपोर्ट कर दी हमारे नम की जब लड़की को संदे की दिन मारा सुबह साथ बजे वाइक पे आए दो लड़के इसके और ठका देखे उसको पटक के चले हमने रपोर्ट डाल दी हम लड़ाई जगले नहीं करें में कानून कादी से कर रहे थे एनुम ने क्या करा अब उस बात को लेंगे चले है कि तुमने जूटी रपोर ड़ी तो बात का रिवाद कर नहीं हों तौछ हमारा क्या होगा इसका विवाद यषा है लड़की को मादा निए कोमेरा से मोरे कोई नदी को रहने नी देता है यहान कि देता है यहान नी रहेगा इसने यहान कोई भाल घ्ता भीख मी घंझ देती नहीं है इस मामले में केंट थाना प्रभारी एजय सारवान ने बताए कि मुल्चन मार्ग पर दो पक्षों की बीड जमीन विवात को लेकर जगडा हो गया था जिसमें दोनों पक्षों के कुछ लोग घायल हुए है इस मामले में केंट पुलिस ने महेश सोनकर की रिपोर्ट पर जगडेश वार्ण लोगों के खिलाफ मामला दर्जी किया है वही अरजून की रिपोर्ट पर रवी सोनकर वो महेश एवोम अन्य लोगों के खिलाफ धारा 323-537 में प्रग्राण बंजी बर्द किया है